गाय भैंस के दूध बढ़ाने का रामबाण देशी फार्मूला। यदि आप अपनी गाय भैंस का आज मैं बताऊंगा कि दूध बढ़ाने का नंबर एक रामबाण देशी फार्मूला बताऊंगा, क्योंकि बहुत इस तरह जो पशुपालक है उनमें पशु में दूध की मात्रा है वह नहीं बढ़ पाती है। तो आप अपने पशु में दूध की मात्रा कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे यदि आप घर की जो चीज़ें वह साथ में मिक्स करके, जो मैं साथ में कुछ और भी चीज़ें बताऊंगा उनको मिक्स करके आप अपने पशु में दूध की मात्रा आप आसानी से बढ़ा सकते हैं। जो गाय भैंस ताज़ा ब्याई हुई गाय भैंस हैं उनमें यदि दूध की मात्रा नहीं बढ़ पा रही है, यदि आपने उन्हें कुछ खिला दिया पिला दिया फिर भी दूध की मात्रा नहीं बढ़ पा रही है, या जैसे पहले ब्यावत में दूध की मात्रा ज़्यादा थी, जिस प्रकार से पहले 15 से 20 लीटर दूध देती थी लेकिन अब तो 8 से 7 लीटर दूध दे रही है। प्लस इस तरह की भी शिकायत आ रही है कि सर जो पहले ब्यावत में दूध देती थी लेकिन अब तो बिल्कुल दूध दे ही नहीं रही है, यानी दूध आ ही नहीं रहा, बस इतना ही दूध आ रहा है कि उसका जो बच्चा है वो थोड़ा बहुत पेट भर लेता है और उसके बाद में दूध बचता ही नहीं है। तो इस तरह की स्थिति भी यदि आपके पशु में है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, पूरी डिटेल से आज मैं आपको बताऊंगा। यदि आप कर लेंगे तो आप 100% तक आप अपने पशु में दूध की मात्रा आप आसानी से बढ़ा सकते हैं। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर भी नए आए या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन तो ऑल वाला ऑप्शन है। आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। इसी तरह से आपको डॉग और कैट के बारे में जानकारी लेनी है तो मेरा नया channel Vijendra dog and cat care, वह नीचे जाके लिंक है डिस्क्रिप्शन में जाकर कर लें। इसी तरह से आप जो कमेंट्स करते हैं इन वीडियो पर, जो कमेंट्स की वीडियोज आते हैं तो उसमें विजेंद्र जो Vet gyan है वहाँ पर आपको सिर्फ आप लोगों के कमेंट्स की वीडियो मिलती है, जो इन चैनल पर या उस चैनल पर उन सभी की वीडियो दी जा रही है। उन दोनों चैनलों को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छी वीडियो आती है। देखो, यदि आप अपने पशु में दूध की मात्रा नहीं बढ़ पाती है, दूध कम हो जाता है, या अचानक यदि दूध की मात्रा कम हो गई, या आप अपने पशुओं को दूध को पीक पर नहीं ला सके, दिन निकल चुके हैं लेकिन पीक पर नहीं ला सके, तो उस स्थिति में भी आप उनका उपयोग किया जा सकता है। दे दो, यदि दूध की मात्रा किसी भी कारण यदि कम हो गई है तो आप अपने पशु में दूध की मात्रा आप आसानी से बढ़ा सकते हैं, चाहे आपका पशु ताज़ा भी गाय भैंस हो या मीडियम में यदि आपके पशु में बीच स्थिति में इस तरह की स्थिति होगी तो उस स्थिति में भी दूध की मात्रा डाउन हो जाती है, तो भी आप कर सकते हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसके लिए आपको एक तो डिवर्मिंग यानी उसे पेट के कीड़े मारने की दवा आप अपने पशु को ज़रूर देनी है। यदि कोई भी, जो मैं हर वीडियो में आपके लिए लेकर के आता हूं, क्योंकि ये यदि जब तक आप उसकी डिवर्मिंग पेट के कीड़े मारने की दवा नहीं देंगे तो आप अपने पशु में दूध की मात्रा नहीं बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले आपको जो पेट के कीड़े मारने की दवा दिख रही है वह आप अपने पशु की दे सकते हैं, कोई सी भी अच्छे ब्रांड की है वह आप अपने पशु को दें। प्रेग्नेंट गाभिन है तो आप दूसरी दें, प्रेग्नेंट नहीं है तो आप दूसरी दें। इस बात का आप ध्यान में रखें। कहीं पर भी यदि आप पेट के कीड़े मारने की दवा यदि मेडिकल स्टोर पर लाते हैं तो उनको बता देना चाहिए कि हमारा पशु गाभिन है या गाभिन नहीं है, तो उसी के अनुरूप है टेबलेट व बोलस या कोई भी दवा दे देता है ताकि आपके पशु में कोई नुकसान हो। तो सबसे पहले पेट के कीड़े मारने की दवा।
इसी के साथ साथ आप अपने पशुओं की अच्छी डाइट व दाना मिश्रण, आप अपने पशुओं को संतुलित आहार दें, संतुलित दाना मिश्रण दें। समय समय पर आप अपने पशुओं को पानी पिलाएं। दिन में आपको यदि गर्मी ज़्यादा हो रही है तो दिन में तीन बार उसे आप पानी पिलाएं, अन्यथा यदि सर्दी का मौसम है तो आप इसे दिन में दो बार अपने पशुओं को पानी पिलाएं। ताज़ा ब्याई गाय भैंस हो तो उसे थोड़ा ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पिलाएं, नॉर्मल जो कुएँ का पानी आता है वह पिलाएं। पानी का बहुत बड़ा रोल होता है आप अपने पशुओं में यदि अच्छा रिजल्ट यदि लेना चाहते हैं तो। इसी के साथ साथ आपको क्या करना है कि पानी पिला रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन कोई भी यदि आप बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसके साथ नमक ऐड जरूर करें। इसमें नमक का बहुत बड़ा रोल होता है, तो आप अपने पशुओं को नमक जरूर दें, क्योंकि नमक से आप अपने पशुओं का डाइजेशन भी सही रहता है, ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की कोई कमी न हो, प्रॉपर पशु जुगाली भी करता है, दूध बढ़ाने में भी बहुत अच्छा रोल होता है, तो नमक आप अपने पशुओं को ज़रूर दें। इसी तरह से आप अपने पशु को दूध बढ़ाने के लिए गेहूं का दलिया, देखो गेहूं का दलिया आपको जरूर करना। ताज़ा ब्याई गाय भैंस है तो उस स्थिति में आप उन्हें गेहूं का दलिया जरूर दें। आप कह रहे हैं कि गेहूं का दलिया कितने दें, गेहूं का दलिया आप अपने पशु को कितना भी खिला सकते हैं। जब तक यदि आपका पशु हीट में नहीं आ पाता है तब तक आप अपने पशु को गेहूं का दलिया दे सकते हैं, चाहे एक महीना डेढ़ महीना कंटिन्यूटी दें, एक डेढ़ किलो, जिस प्रकार से आप चाहे पचास किलो दें, चाहे बीस किलो दें, चाहे चालीस के जी दें, दे सकते हैं। लेकिन दिन में आप कम से कम एक से डेढ़ किलो या ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन किलो, यानी जो ज़्यादा बॉडी वेट पशु है तो दिन में तीन किलो आप गेहूं का दलिया दे सकते हैं, अन्यथा आपको डेढ़ किलो गेहूं का दलिया पर डे आप अपने पशु को देना ही चाहिए। गेहूं के दलिया को मतलब है कि आपको दलिया बनाना है गेहूं का, और दलिया के साथ आपको मिक्स करना है अजवाइन। आपको अजवाइन मिक्स करनी है, अजवाइन को आप बारीक पिसा लेना है। अजवाइन को आप ऐसे कर लेना है कि अजवाइन को आप जो बाजरा होता है उसके साथ आपको मिक्स करके पिसा लें, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो आप अपने पशु को अजवाइन 100 ग्राम अजवाइन, गेहूं का दलिया होता है उसके अंदर आपको 100 ग्राम अजवाइन का जो मिक्स करके, यानी अजवाइन को जब पीस लेते हैं तो आप उसको ग्राइंडर कर लेते हैं या बारीक कर लेते हैं, तो उसको क्या करना है कि अजवाइन आप गेहूं के दलिया के साथ मिक्स करना है। अजवाइन बहुत अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में देगी। अजवाइन से आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ाएंगे, पशुओं का पाचन भी सही रहेगा, साथ में पशु में किसी भी तरह की कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो ये आपको ऐड करना है। और साथ में आपको करना है गुड़ ऐड। देखो गुड़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ाने के लिए। तो आप अपने पशुओं को गुड़ 200 ग्राम से लेकर के 250 ग्राम पर डे गुड़ आप अपने पशु को दें। जब गुड़ आप दे सकते हैं लगातार 200 से 250 ग्राम, जब तक यदि आपका पशु हीट में नहीं आ पाता है, चाहे 15 दिन दें या 20 दिन दें, कोई नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा। गर्मी है तो आपको गुड़ को पानी में भिगो करके देना है, अन्यथा आप अपने पशु को जो भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें आपको मिक्स कर देना है। तो इसके अंदर जो मैंने बताया कि गेहूं का दलिया, साथ में 100 ग्राम अजवाइन और साथ में आपको जो गुड़ 250 ग्राम गुड़ पर डे आपको ये देना है, ये देते ही रहना है। इससे क्या है कि आपका पशु, इससे क्या आता है कि आपका पशु समय पर जो हीट में नहीं आ पाया हीट भी आ जाता है, हीट में आने के बाद में पशु गर्भ भी ठहर जाता है, दूध की मात्रा पशु में बढ़ जाती है, नेगेटिव एनर्जी है वह भी दूर हो जाती है, साथ में पशु में किसी तरह की कोई कमी नहीं रहती है। तो इससे आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं।
इसके साथ साथ आपको एक डाइजेशन के लिए जो पाउडर आता है उसका आपको उपयोग करना है। तो इसके लिए आप एक आयुर्वेद का रुचा मिक्स पाउडर आता है, रुचा मिक्स पाउडर लें आप पशुओं को 15 ग्राम पर डे, यानी 15 ग्राम पर डे एक रुचा मिक्स आता है। उसके डब्बी आती है 500 ग्राम की, 1 किलो की, आप उसके अंदर 15 ग्राम की एक चम्मच आती है, वह आप 15 ग्राम उस पशु को जो भी आप गेहूं का दलिया बनाया उसको आपको मिक्स किया किसी बारदाना मिश्रण के साथ, उसी के साथ आपको ये क्या करना है कि रुचा मिक्स पाउडर है वह आप अपने पशु को दें। इससे क्या होता है कि आपका पशु प्रॉपर खाएगा, जुगाली करेगा, ताकि पशु में ज़्यादा जुगाली करेगा, ज़्यादा खाएगा पिएगा और पाचन सही रहेगा, डाइजेशन, तो आपके पशु में दूध की मात्रा बढ़ेगी। देखो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो जो भी मैं आपको नुस्खा बताता हूँ मैं प्रैक्टिकल करके देखा होता है, या तो हम डेयरी फार्मिंग वाले करते हैं, जो घर पर जो पशु होते हैं उन पर अपना करके देखते हैं और अच्छा रिजल्ट ही देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ आपको एक मिनरल मिक्सर पाउडर आप अपने पशु को देना है, जो ग्लाइसिन चिलेटेड मिनरल्स हो, ग्लाइसिन मिनरल्स हो। इसके लिए जो एक मैनकाइंड का आता है बोवियो के, जिस प्रकार से बोवियो के पाउडर आता है उसका आप उपयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं। तो ये बोवियो के पाउडर आप मिनरल मिक्सर के तौर पर लेना है। ये 50 ग्राम सुबह और 50 ग्राम शाम आपको ये ग्लाइसिन चिलेटेड मिनरल मिक्सर भी आप उन पशुओं को लगातार एक महीना दो महीना दे सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करता है। ये बहुत अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। तो इसलिए यदि आपका पशु यदि गाभिन हो जाता है यानी प्रेग्नेंट हो जाए तो उस स्थिति में आपको गुड़ और गेहूं का दलिया कम कर देना चाहिए या बिल्कुल बंद कर देना चाहिए, अजवाइन भी नहीं देनी चाहिए। उस स्थिति में आपको तो एक तो ये मिनरल मिक्सर पाउडर दे सकते हैं, साथ में आप रुचा मिक्स पाउडर है वो आप साथ में दे सकते हैं जब आपका पशु गाभिन हो जाए। तो ताज़ा ब्याई हुई गाय भैंस हैं जो प्रेग्नेंट नहीं हुई है उन पशुओं के लिए एक रामबाण तरीका है, आसानी से आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ा सकते हैं। यदि ये खिलाएंगे तो आपके पशु में दो दिन के अंदर ही अंदर ही पता लग जाएगा कि पशु में दूध की मात्रा बढ़ी या नहीं बढ़ी। फिर आप लगातार आप अपने पशु को देते रहें, सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट है, कोई नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा। सभी तरह के पशु के लिए सेफ एंड सुरक्षित है, चाहे गाय को दे, चाहे भैंस को दे, चाहे ताज़ा ब्याई हुई गाय भैंस हो या चाहे पाँच से छः बार गाय ब्याई हुई है ताज़ा उनको दे, सभी में अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो वीडियो जितना शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।